हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Anurag, welcome to civil decoder official. दोस्तों, आज का अपडेट रहने वाला है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जो 2016 में जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी चल रही है दोस्तों, जिसका कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है।
दोस्तों
तो आज का वीडियो रहने वाला है इसी वैकेंसी से संबंधित। दोस्तों, इसमें मैं आपको पहले दिखाऊंगा जो वहाँ पे डीवी के दौरान आपको फॉर्म दिया जा रहा था, तीन चार पन्ने का फॉर्म था, उसमें दोस्तों क्या क्या फिलअप करना था। दोस्तों यही फॉर्म आपको 2018 की वैकेंसी में भी फिलअप करना होगा, जो आयोग की तरफ से अभिलेख परीक्षण आख्या दी गई थी। दोस्तों मैं आपको इस फॉर्म को दिखाऊंगा और आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ, इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाने वाली है, जो मैंने डीवी के दौरान स्टूडेंट का रिव्यू लिया है। और दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो अनुमानित कब तक आ जाएगा। दोस्तों आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, आपको सारी जानकारी मिलने वाली है इस वैकेंसी से संबंधित। दोस्तों ये UPSSSC के द्वारा ये फॉर्म दिया जा रहा था, अभिलेख परीक्षण आख्या। दोस्तों इसमें पूरा डिटेल है 2016 की वैकेंसी से संबंधित। दोस्तों आपका विज्ञापन संख्या अट्ठाईस बटा दो हज़ार सोलह है। और दोस्तों जो दो और दोस्तों जो 2016 में फॉर्म निकला था उसकी आवेदन करने की अंतिम तिथि आपकी 21 जनवरी 2017। तो इसमें आपका अपना पर्सनल डिटेल भरना था, जैसे नाम और जेंडर, और आपका अभ्यर्थी का पंजीकरण संख्या, अनुक्रमांक। और दोस्तों इसमें जो आपके विज्ञापन में पद थे उसकी सारी डिटेल थी, जैसे आपका सिंचाई विभाग था, इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन थी इसमें जिसमें आपके पास था उसमें आपको हाँ में टिक करना था, नहीं था तो आपको नहीं में टिक करना था। दोस्तों ये आपका प्रथम पृष्ठ है। इसी प्रकार आपके तीन पन्ने का ये फॉर्म था। दोस्तों मैं आपको दूसरा पेज दिखाता हूँ। दोस्तों ये उसका दूसरा पेज है, इसमें आपके आयु से संबंधित दिया गया है, जो आपकी एक सात दो हज़ार सोलह के अनुसार आपकी जो एज थी विज्ञापन में वो आपकी पूर्ण थी कि नहीं, तो इसमें थी तो आपको हाँ पे क्लिक करना है। और दोस्तों इसमें आपको आरक्षित श्रेणी, जैसे कि आपको आयु में छूट मिली है तो आपको हाँ करना था, नहीं मिली है तो आपको नहीं करना था। और दोस्तों आपको आप किस कैटेगरी से हैं उसमें आपको क्लिक करना था। और दोस्तों आपको इसमें अपना एकेडमिक भरना था, जैसे आपका डिप्लोमा, हाई स्कूल का अंक पत्र और आपको स्कूल प्रमाण पत्र, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ जो होता है उसका डिटेल्स डालना था। इसी प्रकार आपका एस सी एस टी का जो अभी ई डब्ल्यू एस का जो अभी आपका आरक्षण का सर्टिफिकेट था उसमें आपका जांच अधिकारी और प्रमाण पत्र संख्या डालनी थी। दोस्तों, मैं आपको आप कट ऑफ के विषय में बताता हूँ। दोस्तों, ये आपकी UPSSSC JE 2016 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। दोस्तों, इसमें आपकी जो एज लिमिट थी वो आपकी 21 प्लस वालों के लिए ये कट ऑफ है। दोस्तों, इसमें जो आपकी अनारक्षित के लिए कट ऑफ जाने वाली है वो आपकी 530 से 550 जाएगी और जो आपकी ईडब्ल्यूएस के लिए वो आपकी 520 से 540 जाएगी। और दोस्तों, जो आपकी ओबीसी के लिए है 530 से 550। दोस्तों, ओबीसी के स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा हैं, ओबीसी की कट ऑफ लमसम अनारक्षित कैटेगरी के बराबर ही जाएगी। और दोस्तों, जो आपकी एससी की कट ऑफ है 500 से 520 जाएगी। और दोस्तों, जो आपकी एसटी की कट ऑफ है वो आपकी 490 से 510 के बीच जाने वाली है। और दोस्तों, आपकी महिलाओं की कट ऑफ जाएगी, फीमेल्स की कट ऑफ जाएगी, वो आपकी 480 से 490 जाने वाली है। दोस्तों, इसमें जो फीमेल्स की कट ऑफ काफ़ी कम रहने वाली। दोस्तों, इसी प्रकार आपके 18 एज वाले कैंडिडेट के लिए कट ऑफ है। दोस्तों, इसमें केवल एक ही विभाग के लिए आवेदन था, वो भी आपका आवास विकास 126 वैकेंसी थी। दोस्तों, इसमें जो आपका अनारक्षित के लिए कट ऑफ है वो आपकी 560 से 580 तक जाने वाली है। और जो दोस्तों आपकी ईडब्ल्यूएस की 540 से 560 के बीच में, और दोस्तों जो आपकी ओबीसी के लिए है 540 से 550, और दोस्तों आपकी एससी के लिए है 530 से 550 के लमसम जाने वाली है। और दोस्तों जो आपकी एसटी की है 500 से 510। दोस्तों फीमेल्स कैंडिडेट के लिए कट ऑफ कुछ ज़्यादा रहेगी, 500 तक पहुंच जाएगी, 490 से 500 तक जाने वाली है। दोस्तों ये आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। जो स्टूडेंट का रिव्यू लिया गया है डीवी के दौरान, जो स्टूडेंट डीवी देने आए थे उनसे नंबर की जानकारी ली गई, लमसम जो कट ऑफ निकल के आई है दोस्तों ये आपकी यही कट ऑफ निकल के आई है। दोस्तों ये आपकी अभी ऑफिशियल कट ऑफ नहीं है, अभी इसका जो फाइनल रिजल्ट आएगा लमसम आपको यही कट ऑफ देखने को मिलेगी, मिलती जुलती। और दोस्तों मैं बात करूंगा इसके रिजल्ट के बारे में। दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो आपका बहुत ही जल्द आएगा। जो डीवी में जो अधिकारी डीवी ले रहे थे उन्होंने भी बताया कि इसका जो रिजल्ट है एक दो महीने में फाइनल आ जाएगा। दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो आपका लमसम मई के मिड में आने के पूरे चांसेस हैं। जो आपका रिजल्ट है मई के मिड में आ जाएगा। दोस्तों इसमें जो डीवी कराने स्टूडेंट आए थे ज़्यादातर सिलेक्टेड स्टूडेंट थे, कहीं ना कहीं वो वर्किंग थे। और दोस्तों इसमें जो प्रेजेंटी रही है दोस्तों इसमें नब्बे परसेंट से ज़्यादा प्रेजेंटी रही है, बहुत ही कम स्टूडेंट एब्सेंट हुए हैं डीवी के लिए। दोस्तों कट ऑफ काफ़ी हाई जाने वाली है, आप लोग अपने नंबर्स देख लीजिए। आपके अगर इस में बिलोंग कर रहे हैं तो आप एक सेफ जोन में हैं। और दोस्तों आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से। और दोस्तों आप लोग अगर चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank for watching. जय हिंद, जय भारत।